हो ना दिखा तू ना दिखा तू तर्द दुनिया का मेरा नमाज पड़ ली बिटा जी अमी तो फिर जाओ ये नीचे देखा रहा हो जो इसके क्या जरूरत ही अमी आप भी ना आपको मेरी इंसल्ट करवाने का बहुत शौर नीचे इन सब चीज़ों की कोई जरूरत नहीं किसी जरूरत मन को है मगर ना जाने क्यों आपको रिष्टेदारों से महुपत के दोरे पड़ते हैं पेटा रिष्टेदारों कहा पहले होता है तुम लो और नीचे देखा रहो और जल्दी से वापिस आना मेरे साथ फिरा के किचन में खाथ बढ़ागो ठीक है कहा गए जब बीबी जी सब लोग बस आते ही होंगे इसलिए तो जल्दी जल्दी सब कुछ गयार करें कि आपके क्या लाई हैं कुछ नहीं कोई काम था जी आपको नहीं क्या हुआ हूर वापिस क्यों ने आई नीचे डाइंग टेबल पर जितने किसम के खाने पीने के चीज़े रखी ना मैं आपके सारी मैनत बेकार ही जानी थी चलो हमारा फर्स था देना अब कुबल किया ने किया उनकी मर्जी आपको तो अपने फराइज याद हैं में मगर माफ किजिए ताया अबू दादा जान के जायदाद की तक्सीम के वक अपने सारे हुकूब को फराइज भूल गए थे देखिए उने किस तरह हमारे हक पर कबज़ा करकर इतनी लगजरी लाइफ को जार रहे हैं पूर गड़े को खड़ो और तुम बच्ची हो तुम्हें क्या जरूओ थे इन सब मामलों में बोलने की और खर बिटा बाज लोग रुपए पैसे से जादा रिष्टों को फौकियत देते हैं जितने से एक तुम्हारे बावा हैं उन्होंने भी अपने भाई और बड़े भाई को कि यह देखें कितना खुब्सूरत सेट है ने मैचिंग का बड़ा महंगा था बड़ी मुश्किल से आपकी लाटी बेटी को फसंद आया है अधर भई हमारी लाटी बेटी है जो मांगे इसको दिलाओ सब कुछ इची का तो है और यह जोड़ा भी तो देखें हो क्रिंग emails क्या बात कर लुद्स है तो शाइद में में अगला टाइम पर आगी बाद न एचोंगी है ने मिलैयो बताओ तो धो तो भी बनाया है झाहिए भी आपके लिए भी आप को पताबी जाई है आए वांसे मिल आंसे मिलाव टो ऐ जाूे वच्छ कॉ अरे अरे क्या कर रहे हैं आपको पता भी है कि आपको शुगर है और तुम पूठा के ले आती हो तुम्हें पता है ना अची है उसके इसकदर फूड लेजमिक्ने बात करती है हर वक्त तांका जाकी में लगी रहती है मुझसों डर लगता है इसकी नसरों से नजर लगा देगी चीज़ों को अरे भतीजी है मेरी बलकर तुम्हें तो इसके लिए भी कुछ ने कुछ लाना चाहिए था ले आओंगी जब एद करीब आएगी तो वैसे भी जो कुछ पर अपनी बेटी के लिए लेकर आती हो उसके लिए तो ऐसा नहीं लाओंगी न चौक के लेके जो हरूम ऐसा अपने कमरे में सब चीज़े और आप भी क्या करते हैं आपको पता है आपको शुगर है फिर भी मीठा खाने बैठ जाते हैं तो चक्रा था बच्ची लाई थी ती महबत से तो रहन बिटा भाई आज तो कमाल हो गया हमारी बैटी अफ़तारी के बाद हमें चाय बिलाना ही भूल गए लेकिन जानो है चाय की बहुत तलब हो रही है अच्छी से चाय बिला दो वो मैं बूल गई थी अभी लादियो अच्छा रुख जो रुख तरुख तरु तुम्हारे अमीने चाय पिला दी ये बताओ तु कि तुम रो रही थे अच्छा बेटा क्या हुआ है बताओ मुझे बोलो अभू आप और ताय जान एकी होन है दादा क्यों अलाद है फिर इतना फर्ग क्यों ताय जान बड़ा होने की वज़े से हर चीज़ पर अपना हग जमाए बैठे और आपका हग मार कर बैठे आप कुछ बोलते ही नहीं बेटाई जो तुमारे दाय जान है ना ये मेरे बड़े भाई भी है और तुम ये बात अच्छी तरह जानती हो कि मैंने हमेशा रिष्टों को पैसों पर फॉक्यत दिये है ये तो नाइंसाफी है ना बू नीचे दौलत के अंबार है एक पुरा साइज जिन्दगी गुजारी जा रही है तौलत की रेल फ्यल शान और शौकत का मुजाहरा किया जाता है एक से एक चीज मौजूद है उनके पास मकर उन्हें भाई का ख्याल में क्या वैसी जिन्दगी पर हमारा कोई हग में हमें ये दो छोटे छोटे कमरे बना कर दे दी ताकि आपको मूबंद हो जाए और हमारा सारा हग हड़कर करके बैठके में आपको कोई फर्क नहीं पड़ता देखो बेटा तुम जो कुछ भी कह रही हो ना वो बाते मैं जानता भी हो और समझता भी हो लेकिन एक बात याद रखो अगर मैंने कभी कोई इंतहाई पदम उठाया ना तो मैं अपने भाई से महरूम हो जाए और बेटा ये मैं कभी नहीं चाहूँगा इसलिए बेटा मेरा मश्वरा है कि तुम भी इन बातों में अपना सर्मत खपाओ छोड़ो इस अबाने अल्ला ने च्छद दी है दो वक्की रोटी इज़त से मिल जाती है यही बहुत है शुक्राना भीरना चाहिए और एक बात याद रगता है तुम्हारी नाखों में कभी आंसों नहीं देट सकता है पुर्ण कुरहन, मैंने नहीं गाड़ी लिए चलो मेरे साथ, चलो मेरे साथ, चलो के सल्फी बनाएंगे, आओ ना? नो थैंक्स, मुबारा को गाड़ी के लिए लेकिन पिछले साली तो तुमने नहीं गाड़ी ली थी? आना तो पुरानी हो गए थी, इसे नहीं ले ली? वे इसे ताय अबू के पैसों पर आश कर रहे हो तुम खुद कमाओगे ना, पता चलेगा तो तुम क्यों जलके कवाब हो रही हो, अबबा की दॉला तो यह मेरी? एक ही बहत हो ही ना, बैसे सब कुछ छोड़ो, इसाब राइट में चलो, चलो कुरान बिटा, चलो, देर हो रही है, असालो कम चाचू, अवालेकूम, असलाम सुच क्या रही हो, तुमने अपने खौब बेपी न, इस गाड़ी में राइट नी की होगी, चलो मेरे साथ, आओ ना आई अबू, वो क्या है न, कि इनसान को अपने उकाद में रहना चाहिए, कब किसकी उकाद कहां बदल जाए, क्या पता फिलहाल तो मेरे लिए मेरे अबू की बाई की शहानस हावारी है, मुझे खुशी है कि मैं अपने उकाद में रहती, शौफ ने गढ़ती इसे क्या हुआ बिटा समाल के हाँ, समाल के, देखो, जहां मैंने बताया था, वही रखना अरे बहुत कीमती है, समाल के यह क्या है अभी कुछ अर्से पहले ही तुम्हे ने फनीशर आया था, चुप हो जाओ रुकसाना, जैसे मैंने तुम्हे सैटिंग बताई है ना, वैसी फनीशर की करवाना हाँ कल रुमैसाक सुस्राल वाले आ रहे है ना, सब कुछ अच्छा अच्छा होना चाहिए आप फिकर नहीं करें भावी, मैं देख रहे हैं अच्छा, तो उसके सुस्राल वाले आ रहे है इसलिए अपनी धाग बढ़ाई जा रहे है पैसे का जिया तो कोई तायम निसे सिखे शौफ के चक्रों में लाखों खर्श कर डाले है जो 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 फूरा उनकी अकलोधी बेटी है, उनकी मर्जी है, उनकी अकुछी है बुरी बात है अब आगई हो तो सुरा महरवानी करके चुप हो जो अब अब बू मैं कह रही थी के कल आ जाना थोड़ी सी नजीरा के साथ मदद करवा देना इतना सारा काम होगा अब अकेली नहीं कर पाएगी और तुम दोनों खाना यहीं खाले ना चलो काम देखते हैं, आओ फकीर समझ शक है खाना भी यहीं खाले ना हर पशर है एक वसीला रब से जो मिलवाता है खिद्मते इंसान का रस्ता है खुदा तक जाता है यूं मदद करते हुए एलान तो ना कीजिए इजद ए मजबूर को खुर्वान तो ना कीजिए इज़त ए मजबूर को खुर्वान तो ना कीजिए शुकर है खुदा का सबकुछ बहुत अच्छा हो किया हम्हु अलहम्दोल्यलाँ प्रमेसा बेटा यह सारी चीजे लेके जो और अपनी अलमारी में रखो जैब लोगा देहान से ल मारे में रखना इसलाम लेक्ट करें आमीन असलाम लेकम भाइस आसलाम आलेकम असलाम वो भाइसा मुझे आपसे एक जुरूरी बात करने थी देखो अनसर अभी इस वक्त कोई पुरानी बात ने के मत बैड़ आना प्लीज ने ने ये बात नहीं है आप गलत समझ रहे हैं दरसल मुझे आपका मश्वरा चाहिए था मश्वरा कैसा मश्वरा एक बात मैं तुम्हें साफ साफ बता दूँ कि जाइदात के मसाय इतने सीज़े नहीं है बड़ी पेचीद्गी हैं इनमें अभी इनमें कोई फैसला भी नहीं कर सकते बात तरसली है भाई कि कुरान का रिष्टा आया लोग तो अच्छे हैं लेकिन मैं चाहरा था कि मेरी खुशी की खातर अगर आप उनसे एक बार मिल लेते तो आप क्या करेंगे उनसे मिलकर तुम लोग माबा को तुम्हारी ऑलाद है अच्छे बुरे के तुम लोग खुद जिम्हेदा है उच जाके देखो तुम कहा जा रहे हैं अब कहरें रिष्टा देखो कल को कहेंगे जहेज भी आप लोग बना के दो ये दो वो दो बस हम लोग यही करते रहेंगे अशा नहीं है मिल लेते हैं क्या है सुनो तुम यहां सब तो नीचे क्यों वह यहां नहीं सकता है आ सकता है पहले कभी आया नहीं इसलिए है तुम्हार रिष्टा है हां तो इंकार कर दो क्यों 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 कि मैं तुम से शादी करना चाहता हूँ तुम्हार दिमाग तो ठीक है अर्वास मुझसे मजाक करने की जवरती है यह मजाक है नीचे चाचू पापा को तुम्हारे रिष्टा मिष्टे के बारे में बता रहे हैं तो इसमें हर्जे क्या है कहीं न गहीं तो होनी है न में इशादी तो फिर मुझसे क्यों नहीं? क्योंकि तुम्हारी और मेरी फैमिली में वाज़ फर्क ही और तायमी इस फर्क को कभी मिटाने नहीं देंगी तुम्हें मिटा दूगा ना फर्क? मना लूग अपनी मा को मुश्किल है पर मान जाएंगी वो, मालूम है मुझे हमेशा से हमारे हकपक कबजा के बैठो हो तुम्हें हमने कभी कुछ नहीं कहा एक इज़त नफसी तो बची है वो भी चीनना चाहते हो तायमी के बहुत अर्मान है तुम्हें लेकर अपने जैसी बहूलाना चाहती है और मैं ये दूसरे दर्जे की जिंदगी नहीं जियना चाहती है अर्बास पैसे से तुम सब कुछ खरीच सकते हो ने घर, बंगला, न्यू मोडल कार, मगर हो रैन में जो प्रश्चाइब जो आप अर्ष्चाइब नहीं जो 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 बस दुआ करना हमारे लिए जो आओ रुकसाना, तुमने तो नीचे का रास्ता ही भूल गई हूँ भू रमजान की वज़े से इतने काम होते हैं न, इसलिए नीचे नहीं आ से किया आप बताये, कोई काम था क्या नहीं, काम तो कोई नहीं था तुम जो इद आ रही है न, तो तुम लोग को कैसे भूल सकती हूँ सोचा तुम लोग को भी लिफाफा दे दूँ और कुछ कपड़े दे दूँ लो लो ना आओ, तुम भी अपना लिफाफा ले लो तुम्हारी बेटी तो बड़ी नख्रे वाली है, इसकी तो आकड़ी नहीं खतम होती माफ किज़े गताये अप्य अगर आप हक की बात करी रही हैं तो यह साच है कि जिन खुश्यों पर हमारा हक है वो तो हमें मिली ही नहीं और यह जो आप जगात और खेरात दे रही हैं वो बड़े शानों शौकत से दिखा रही हैं कम से कम इन ज़रुत मंदों में तो हम शामिल हैं अगर आपको दे नहीं है, तो प्लीज हमें हमारा हक दीजिए ओरो, चुप हो जो पोलने दीजिए अमी मुझे आज इन्हों ने बता दिया कि यह हमें समझती क्या है अब्बू को देखा है आपने मेरा भाई, मेरा भाई, मेरी बच्ची कह करकर उनके जबान नहीं तक दी इतना प्यार करते हैं वो आप लोगों से, इतनी इज़त देते हैं आपको और आप लोगों के पास उनके उलाद के लिए जगात और खेरात भावी, माफी चाहती हूँ, पुरह भी बच्ची है, उसकी बात कब बुरा नहीं मानी हैगा और घृक्ति मेरे हाल Zac? चल्टी मेरे है करते हैं से, पुलक्ति मेरे भी बच्चा,никशे पर मेरे आप देटीचे यह देखें, तायापू को क्या हुए ? साथ.. तायापू.. ऐआ कबसे पुटें आपे ? वाज दो.. था कर भाच बाभी है.. और भाजाओ, पालियं द्रहो कावीक है.. बाइसाब, बाइसाब उठे.. एलो.. अम्लेस.. अट्टें रेजिया.. अलो.. पुटे पाइसाद, डॉक्टर की सिंदे, चल पाइसाद, अराम सिंदे, हाई अला, मेरा दिल बैठा जा रहा है, अफसार को क्या हो गया, आप हिमत से काम ले, इंशाला ताया अबू को कुछ नहीं होगा, और बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, अबू और अरबास हैं उनके पास मेरे बेटा में तो, आप हिमत से काम ले, इंशाला सब ठीक हो जाएंगे, आप जाएंगे, शुकराने के नफिल अदा करें, मैं आप सब लोगों के लिए खाना लगाती हूँ, रोह ये नहीं, सबर करें, दिखेगा, सब ठीक हो जाएंगे, अब सार भाई बिल्कु ठीक है मेरे बेटा में तो, सारी जिन्दजी के लिए तरह मकरूज ही हो जाएंगे, तो तुम मुझे सही वक्त पर अस्पतार ना ले जाती, तो तुम्हारे ताया अब तो बहुत है, अल्ला ना करे ताया अब, आपको हमारी उमर में लग जाएंगे, तुम मुझे अपनी उमर ने मेरी और, मैंने तो कभी इन रिष्टों की पर्वे ही नहीं, हमेशा रुपिया, पैसा, दोलत, इसी के पीसे बागता है, और उन रिष्टों को कोई एहमेत ही नहीं थी, तो आज मुझे अपने जान ने शावर कर रहा है, भाई साब कैसी बाते कर रहे हैंगे, हो उनके अथम थोड़ी होते हैं जिन, विकागजात, प्रपर्टी के, प्रिज्डेस के, जिनको मैं नाधानी में अतना हाँ समझता हूँ कि मुझे पता है, मैं जलत हूँ, कि तुम्हारा हाँ है, और तुछ तो यह है कि तुमने मेरी वेस एक बहुत महरूमी की जिंद़ी गुजारी है, अंसर, हो सकते मुझे मुझे माफ करने लेकिन भाई साब बस बस यह तुम्हारा हाँ है, वो तुम्हे रखना पड़ेगी जिए अंसर सिर्फ एक चीज तुम्हे अपना हक समझ के माँग रहा हूँ किसी बाते करने हैं भाई साब, आपकी हर बात मेरी सार आखों पर अपने इस नालाज बेटी के लिए तुम्हारी औरेन का रिष्टा माँग रहा हूँ अगर तुम्हें मन्जूर होती है भाई साब, तुरैन कल भी आपकी बेटी थी और आज भी आप ही की बेटी है अंसर तुम्हें मुझे एद का सबसे बड़ा तोफा दे दिया है इद से पहले ही तुम्हें तुम्हें मुझे तुम्हें तुम्हें जबा। इस इस इत पर इंशालला अरबाद और हुरैन की मंगने करेंदी। हुआ हुआ है हो ना दिखा तू ना दिखा तू तर्द दुनिया का मेरा